जिन्दगी में कई बार बेहदी सर्प्राइसिंग चीजे होती हैं जिन पर विश्वास करना मुश्किल सा लगता है इन में से कई मोमेंट्स हमें इमोशल कर जाते हैं तो कई बहुत कुछ सिखा के जाते हैं इन पलों को अगर कैमरे में कैद नहीं किया जाए तो लोगों को तो इन पर विश्वास ही नहीं होता आज की वीडियो में हम कुछ ऐसे ही अनगिरिवेबल मुमिंट्स लेकर हाजिर वे हैं जो आपको काफी इंटरस्टिंग और रोमांचक लग सकते हैं तो चली शुरू करते हैं लावा वर्सेस का इतिहास गवा है कि जब कभी धर्ती पर वॉलकैनोस फटे हैं तो उन में से होने वाली तबाही काफी ज़्यादा रही है हमारी पहले वीडियो इस बात को सथ साविच करती नज़रा रही है जहां वॉलकैनोस से निकलने वाले लावा का फ्लो इतना ज़ाधा है कि वो रास्ते में आने वली हर चीज़ को तबाह कर रही है हम क्लिप में देख सकते हैं कि लावा कितनी तीजी से गाड़े की तरफ बढ़ रहा है और कुछी सेकेंड्स में उसे जलाना शुरू कर देता है ये वीडियो हवाई में फिल्माई गई है जहां किल्वा वलकैन ओव विस्वोर्ट के चलते भार ही तबाही हुई थी केवल ये कारी नहीं बलकि 26 घर भी इस लावे के चपेट में आये थे तबाही के चलते 1700 लोगों को अपना घर छोड़ कर जाना पड़ा था इस विस्वोर्ट से हाला कि जान का तो कोई नुकसा नहीं हुआ था लेकिन होने वाली तबाही काफी ज़ादा थी स्मार्ट एलिफट हाथी बहुत ही होशयर जानवर होते हैं इस बात में कोई शक नहीं है हमारी अगली वीडियो में यह बात सावित भी हो जाती है इस वीडियो में आती ने रेल इरट क्रॉस करने का मन बना लिया है इसके रास्ते में उस्प्रीप और भड़ी अर्चन रेलवेः बैरियर है और उसे अपने पैरु से बुचल कर आगे बढ़ जाता है हाथी का ये वेवहार काफी अजीब है वचाता तो दोनों बेरियर को एक ही तरह से क्रॉस कर सकता था लेकिन उसने ऐसा नहीं किया इसके पीछे की असली वज़ा क्या थी ये तो वही जाने क्या आपने कभी सोचा है कि सीगल को कैसे पकड़ा जा सकता है आपके लिए शायद ये टास काफी मुश्किल हो सकता है लेकिन वीडियो में दिख रहे इस इनसान के लिए सीगल को कैप्चर करना काफी असान है तबी तो ये केवल अपने हाथों की मदद से उसे पकड़ पा रही है ऐसी ही एक और क्लिप देखे जहां एक आदमी लेटा हुआ सीगल के अपने पास आने का इंतजार कर रहा है जैसे ही ये चिड़िया आदमी के उपार आती है ये दोनों हाथों से उसे पकड़ लेते हैं ऐसा ही कुछ हमें अगले केस में भी देखने को मिलता है जहां खिड़की से बाहर हाथ लटकाए आदमी के हाथों पर सीगल आकर बैट जाती है जिसके बाद उसे उस चिड़िया को पकड़ने में केवल कुछी सेकंड्स लगते हैं ऐसी क्लिप हमें बताती है कि खाली हाथों से भी सीगल को कैसे पकड़ा जा सकता है ये वीडियो रास्ते से गुजर रहे लोगों ने बनाई है जने अचाना की दो जानवर आपस में भीड़ते वी दिखाई पड़े ध्यान से देखने पर ये समझ में आता है कि इस लड़ाई में एल्क की कोई गलती नहीं है बलकि बियर ही उसे पंगा लेने की कोशिश कर रहा है सबसे पहले भालू एल्क पर उसे पीछे से वार करता है और फिर उस पर हावी हो जाता है वीडियो में ये पता चल पाता है कि आखिर भालू एल्कों को पकड़ने में कैसे सफल हो गया कुछ लोगों का मानना है कि शायक गोली से शौर्ट करने की वज़स से ये जानवर इतनी असानी से हार मान गया आखिर में भालू बड़े चाव से एल्कों को खाना शुरू कर देता है ये क्लिप कैनेडा में रहने वाले 20 साल के घोड़े की है जिसका ओनर एक बहुदी खुबसूरत वीडियो कैप्चर करता है वीडियो क्लिप में घोड़ा बहुदी हैरत अंगेज जंप करने की कोशिश करता है लेकिन न जाने क्यों नीचे गिर जाता है जरूर ही उससे इस घटना में चोट आई होगी क्या आपने धरती पर कोई ऐसा शहर देखा है जहां घर के बाहर की स्ट्रीट पर अक्सर प्लेंस लैंड और टेक ओफ होते रहते हैं ये वीडियो कैलिफोनिया के कैमेरियन पार्क की है जहां सभी रेसिदेंस के पास अपना प्लेन है जिसे वो अपने घर पर पार्क करते हैं और टेक ओफ करने के लिए स्ट्रीट का इस्तेमाल करते हैं शायद इसलिए इस स्ट्रीट को काफी चोड़ा और लंबा बनाया गया है ताकि जरूरत के समय इसे रनवे के रूप में इस्तेमाल किया जा सके बियर एंड सकायर बर्फ में सकाइगिंग करने का मज़ा कुछ और ही है थंडे इलाके में रहने वाले ज्यादा तर लोग सर्दियों में इस स्पोर्ट का मज़ा जरूर लेते हैं लेकिन कभी कभी सकाइग के दौरान कुछ घटना ही हो जाती है ये वीडियो रोमानियन सका को फिलमाने का काम करते हैं हाला कि बियर फुल स्पीड से सकायर को पकड़ने की कोशिश करता है लेकिन स्पीड तीज होने की वज़ज से उसे पकड़ पाना उसके लिए मुश्किल हो जाता है कंगारु वर्सेसकार हमारे अगले इंटरस्टिंग मुमेंट्स के लिए कांगारू के वजन से गाड़े का शीशा तूटने से बच गया और कांगारू को भी कोई चोट नहीं आई अनलगकी BMW मॉस्को के इस बीच पर लोग अक्सर संसेट का मज़ा लेने के लिए आते हैं लेकिन कभी-कभी ये मज़ा कुछ लोगों के लिए सजा बन जाती है इस क्ल क्लिप को देखिए अगर आप डॉग लवर से हैं तो यकीन मनिए ये क्लिप आपके दिल में जगा बना सकती है इनसे मिलिए ये है ट्योस जिसने बहुत पहले अपने दोनों पैरों को खो दिया लेकिन वक्त के सांसाथ इस डॉग ने अपने बचे हुए पैरों पर चलना स पुश्किल हो जाता तो दोस्तों आपको इनमें से सबसे अची क्लिप कौन सी लगी कमेंट करके जरू बताइए और अगर इस वीडियो से आपको कुछ नया जानने या सीखने को मिला तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक करके अपने फ्रेंड्स और फैमिली में से जरू स्कार